आप सभी जानते ही हैं कि इस वीकेंड का वार में बहुत बड़ा ट्विस्ट आया है घर के अंदर हुआ है बजर टास्क और इस बजर टास्क में नमबर वन आये अभिशेक और बजर टास्क में हारने की वज़े से खांजादी शो से आउट हुई है लेकिन इन सारे चीजों के बाद अभिशेक टूट चुके हैं क्योंकि यहाँ पर खांजादी बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट थी अभिशेक के लिए लेकिन अभिशेक का जाना यानि की अब खांजादी का जाना अभिशेक के लिए बहुत ही बड़ा जटका है तो अब यहाँ पर बड़ी खबर सामने आ रही है यहाँ पर अब खबर आ रही है कि खानजादी जिस तरीके से अब गई है उसके बाद अभिशेक तूट चुके हैं अभिशेक कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे थे अभिशेक बार-बार हाथ जोड़ कर बोलते में नजर आए कि वो खानजादी को रोखना चाते हैं वो इस पूरे टास को पलटना चाते हैं अभिशेक को अगर पता होता कि इस टास में आखिर आने वाले को इस शो से निकलना होगा तो उनका मानना है कि वो कभी इतनी जोड से दोड़ते ही नहीं तो एक बात तो तह है कि अब अभिशेक की हालत खराब होई है और अभिशेक पर आफ़ता ही है और इस बात को लेकर अभिशेक को लेकर खबर आ रही है कि सेट पर पहुंची है डॉक्टर्स की टीम तो हम आपको बता दे कि आप जानते ही हैं कि तहलका के निकलने के बाद भी अभिशेक इसी तरह से तूट गए थे अभिशेक बहुत जादा परिशान हुए थे और अभिशेक को ईशा कंट्रोल करती नजर आई थी कुछ वैसा ही नजारा एक बार फिर से इस वीकेंड का बार देखने को मिलने वाला है तो आपको क्या लगता है कि क्या वाकई में खांजादी का जाना अभिशेक के लिए एक परसनल लॉस की तरह है क्या वाकई में अभिशेक अब खुद को नहीं संभाल पाएंगे आपको क्या लगता है इस वारे में कमेंट में अपनी राय लिख कर जरूर बताएं लेकिन उससे पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें